Hello friends, हमारी चैनल Techno silentstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम वीडियो में बात करेंगे पार्ट थ्री, जो भी हमने पार्ट वन और पार्ट टू जो bca के फाइनल ईयर के बनाए हुए थे, उसके आज का वीडियो है पार्ट थ्री, जिसमें bca final year project tips, जिसमें थोड़ी सी tips है। जो जो भी स्टूडेंट न्यू है, जो भी मान लो न्यू प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तो वो कुछ ना कुछ गलतियां जरूर करते हैं। तो उसी जो सबसे इम्पोर्टेंट गलतियां करते हैं स्टूडेंट, उसके बारे में आज हम वीडियो में बात करेंगे। चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले बात करें दोस्तों सबसे पहले डेफिनेशन की, क्योंकि स्टूडेंट दोस्तों यूनिक डेफिनेशन के चक्कर में कुछ ऐसी डेफिनेशन सिलेक्ट कर लेते हैं कि उसमें वही वही वो उसमें आगे कुछ बढ़ नहीं पाते हैं और वो प्रोजेक्ट के लिए बहुत टेंशन में आ जाते हैं और डिप्रेशन में आ जाते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों हमें सिंपल और इनोवेटिव डेफिनेशन को सिलेक्ट करना है। हमें कुछ ऐसी डेफिनेशन सिलेक्ट करनी है दोस्तों जो भी हमारे आजू बाजू यानी कि हमारे आसपास में कोई भी ऐसी जो मान लो कोई शॉप हो, कोई ऐसा जो मैनेजमेंट जहाँ पे स्टोर हो, अगर आप वो कुछ नहीं करना चाहते हो तो आप कोई भी एक सिंपल से आप मोबाइल ऐप बना लो, लेकिन वो बहुत ही छोटा प्रोजेक्ट हो जाएगा दोस्तों। ज़्यादातर हमें जब स्टडी के लिए हम फाइनल ईयर के प्रोजेक्ट बना रहे होते हैं दोस्तों, तो हमें कोई भी मैनेजमेंट का प्रोजेक्ट है वो हमारे लिए बेस्ट रहेगा दोस्तों। मान लो आप पहले आप सिलेक्ट कर लो, आप वेब एप्लीकेशन बनाना चाहते हो, आप वेब एप्लीकेशन वैसी डेफिनेशन सिलेक्ट करो दोस्तों। अगर आप वेब ऐप बनाना चाहते हो तो डेफिनेशन की देखकर अपनी सिलेक्ट करो कि आप वेब एप्लीकेशन बना रहे हो, डेस्कटॉप एप्लीकेशन बना रहे हो या मोबाइल ऐप बना रहे हो। लेकिन ज़्यादातर दोस्तों मेरी मानो तो मोबाइल ऐप से जगह है आप कोई भी वेब एप्लीकेशन या डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाना चाहे, आप गेमिंग का भी प्रोजेक्ट बना सकते हो, वो भी दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। यह तो थी दोस्तों डेफिनेशन के बाद। दोस्तों डेफिनेशन हमें सिंपल और इनोवेटिव ही लेनी चाहिए, कोई भी अच्छी। अगर मान लो आपने कोई ऐसी फॉर एग्जांपल देख लो, आपने फर्नीचर मैनेजमेंट सिस्टम, मैंने एक डेफिनेशन देखी थी फर्नीचर मैनेजमेंट सिस्टम, तो एक ऐसी डेफिनेशन है दोस्तों। आप इसमें अगर आप ऐसी डेफिनेशन ले गए तो आप आप ही कंफ्यूज हो जाएंगे कि आप वेब ऐप बना रहे हो या डेस्कटॉप ऐप बना रहे हो। दोस्तों मेरी मानो दोस्तों तो कोई भी एक मैनेजमेंट की अच्छी सी एक वेब ऐप या तो डेस्कटॉप ऐप आप बना लो, आपके लिए आसान रहेगा। सेकंड वन दोस्तों बात करें तो सिलेक्ट परफेक्ट सिस्टम मॉड्यूल। आप जब भी प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट करते हो दोस्तों तो कोई ऐसा परफेक्ट मॉड्यूल को सिलेक्ट करो जो भी एस डी एल सी का स्टेप है, requirement analysis, designing, implementation, testing, evaluation, उसके स्टेप बाय स्टेप प्रोजेक्ट को कंप्लीट करो और जो भी आप उसमें मॉड्यूल का अपने प्रोजेक्ट में यूज कर रहे हो उसका अच्छी तरह से यूज करो दोस्तों।
ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों आप या तो वाटरफॉल मॉड्यूल का यूज़ करो या तो स्पाइरल मॉड्यूल का यूज़ करो, क्योंकि अच्छा रहेगा। अगर आप वाटरफॉल मॉड्यूल का यूज़ कर रहे हैं तब भी आपको अच्छा रहेगा, क्योंकि आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है प्रोजेक्ट के बारे में, इसलिए आप स्टूडेंट हो, फ्रेशर्स हो, इसलिए आप या तो वाटरफॉल या तो स्पाइरल मॉड्यूल का ही यूज़ करें। अगर आप वाटरफॉल मॉड्यूल का दोस्तों यूज़ कर रहे हैं तो उसमें स्टेप बाय स्टेप जो भी है रिक्वायरमेंट है, उसके बाद एनालिसिस है, डिजाइनिंग है, इम्प्लीमेंटेशन है, टेस्टिंग है, और स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट करना है। जब भी एक फेज कंप्लीट हो जाए तभी सेकंड स्टेप को स्टार्ट करना है। उसके बाद दोस्तों बात करें इटरेटिव मॉड्यूल के। दोस्तों आप इटरेटिव मॉड्यूल का भी यूज़ कर सकते हैं। इटरेटिव मॉड्यूल में क्या होगा दोस्तों कि जब भी आप requirement, analysis, designing, testing, implementation, review और सब step by step top to down आएंगे तो फिर क्या करना है, फिर से नीचे से ऊपर तक, यानी कि दोस्तों डाउन से टॉप तक फिर से वो फेस को रिव्यू लेना है, उसके बाद टेस्टिंग करना है, फिर से एक बार डिजाइनिंग को चेक करना है और लास्ट में जो मेंटेनेंस और डिप्लॉयमेंट का पार्ट है वो लास्ट में होगा। लेकिन दोस्तों आप फ्रेशर हो तो आप इस मॉड्यूल का यूज आपको बहुत कम करना चाहिए, मेरी मानो तो नहीं करना चाहिए दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आता है प्रोटोकॉल मॉड्यूल। अब दोस्तों प्रोटोकॉल मॉड्यूल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्या होगा दोस्तों कि आपको पहले रिक्वायरमेंट गैदरिंग करके और एक रन यानी कि एक रफ डिजाइनिंग बनेंगे, उसके बाद उस प्रोजेक्ट यानी कि एक रफ प्रोजेक्ट होगा उसको आप कस्टमर को आप बिल्ड करेंगे, उसके बाद फिर से वापस उस प्रोजेक्ट पे काम करेंगे जो भी आप चेंजेस करके। लास्ट में दोस्तों बात करें तो वो है स्पाइरल मॉड्यूल। दोस्तों आप स्पाइरल मॉड्यूल का भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप फ्रेशर हो तो आपके लिए बेस्ट है कि आप स्पाइरल मॉड्यूल का यूज़ करें, क्योंकि स्पाइरल मॉड्यूल में क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले आप रिक्वायरमेंट एनालिसिस करेंगे, उसके बाद दोस्तों उसकी डिजाइनिंग करेंगे, कोडिंग करेंगे, टेस्टिंग करेंगे और लास्ट में आप जो भी आपका कस्टमर है उसका आप रिव्यू लेंगे। रिव्यू लेने के बाद दोस्तों फिर से जब भी जो भी कस्टमर चेंजेस किया उसकी वजह से पहले एनालिसिस करेंगे, उसके बाद डिजाइनिंग करेंगे, कोडिंग करेंगे, वापस टेस्टिंग करेंगे दोस्तों और वापस जो क्लाइंट है उसका वापस रिव्यू लेंगे। तो ऐसा जो सर्कल है वो चलता ही रहेगा, वो साइकिल चलती रहेगी दोस्तों। तो स्पाइरल मॉडल है वो बेस्ट है, आप इसका यूज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करें तो Database और डिजाइन। ज़्यादातर स्टूडेंट दोस्तों क्या गलती कर बैठते हैं कि वो डिज़ाइन पहले कंप्लीट कर लेते हैं और Database बाद में बनाते हैं दोस्तों। तो ये गलती नहीं करनी है, हमें सबसे पहले है वो Database को कंप्लीट करना है। पहले हम Database बनाएंगे, उसके बाद ही हमें डिजाइनिंग बनानी है, क्योंकि जब आपकी जो भी डिजाइनिंग है वो पहले रफ डिजाइनिंग आपको बना लेनी है और उसी वजह से आपको जो Database है वो कंप्लीट करना है। सबसे पहले दोस्तों Database ही कंप्लीट करना होगा, लेकिन क्योंकि जब भी रिलेशनशिप आती है दोस्तों तो आप पहले डिजाइन बना लेते हो तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है, इसलिए दोस्तों ये गलती नहीं करनी है।
उसके बाद दोस्तों बात करें तो स्टेप बाय स्टेप डिजाइनिंग। हमें दोस्तों सबसे पहले आप जो भी प्रोजेक्ट बना रहे हो दोस्तों उसमें दो मॉड्यूल अवश्य हो गए। अगर आप मोबाइल ऐप बना रहे हो तो बात कुछ अलग है दोस्तों, लेकिन ज़्यादातर ज़्यादातर प्रोजेक्ट में दोस्तों यूज़र मॉड्यूल और एडमिन मॉड्यूल होगा। तो हमें सबसे पहले जो यूज़र वाला मॉड्यूल है उसको कंप्लीट करना है, ना कि एडमिन वाला, क्योंकि हमारे लिए अच्छा रहेगा कि हम यूज़र वाले मॉड्यूल को पहले कंप्लीट करें, क्योंकि यूज़र वाले मॉड्यूल है उसका वो एडमिन मॉड्यूल है वो यूज़र मॉड्यूल पे 50% डिपेंडेंट होती है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों बात करें तो स्टेप बाय स्टेप कोडिंग। हमें दोस्तों कोडिंग है और स्टेप बाय स्टेप करनी। सबसे पहले हमें कोई भी आप मैनेजमेंट का अगर आप प्रोजेक्ट बना रहे हो तो आपके लिए मास्टर पेज आप बना लो दोस्तों, एक मास्टर पेज क्रिएट कर लो, क्योंकि आपके लिए अच्छा रहेगा, आप कोडिंग शॉर्ट टाइम में कंप्लीट कर पाएंगे। उसके बाद लॉगिन मॉड्यूल को कंप्लीट करना है। उसके बाद जो यूज़र की फैसिलिटी है, जो भी हमने मेनूस दिए गए और फैसिलिटी दी गई उसको कंप्लीट करना है। उसके बाद जो भी हमने एडमिन पैनल बनाई है उसका जो भी कोडिंग है वो कंप्लीट करना है और लॉग आउट वाला सेक्शन को ऐड कर देना है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करें तो वो है इंपॉर्टेंट टिप, यानी कि जो भी प्रोजेक्ट हम कंप्लीट कर रहे हैं तो उसमें कुछ जो टिप्स है दोस्तों, हमें एक्सेप्शन हैंडलिंग का यूज अवश्य करना है। जो भी स्टूडेंट गलती ज़्यादातर कर बैठते को एक्सेप्शन हैंडलिंग का यूज नहीं करते। एक्सेप्शन हैंडलिंग का दोस्तों यूज आवश्यक है, उससे आपको बहुत ही बेनिफिट होगा। नेक्स्ट दोस्तों बात करें तो ज़्यादातर स्टूडेंट डिजाइनिंग के लिए कोड करते हैं। दो, दोस्तों आप डिजाइनिंग करो अच्छी बात है, आपको एक्सपीरियंस भी ज़्यादा होगा, लेकिन आप शॉर्ट टाइम में अगर प्रोजेक्ट कंप्लीट करना चाहते हो और प्रोजेक्ट है वो थोड़ा अट्रैक्टिव बनाना चाहते हो तो दोस्तों आप डिजाइनिंग के लिए टेम्पलेट्स का यूज़ करो, क्योंकि आपके लिए अच्छा रहेगा। क्योंकि टेम्पलेट्स है वो आपको इंटरनेट पे बहुत सारे टेम्पलेट आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे रिस्पॉन्सिव टेम्पलेट भी मिल जाएंगे, आपको जैसा टेम्पलेट चाहिए वैसा टेम्पलेट आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो आपको ज़्यादातर टेम्पलेट्स का यूज़ करना चाहिए। उसके बाद आप जो भी Database बना, जो भी प्रोजेक्ट सिलेक्ट कर रहे हो तो उसमें रिलेशनशिप अवश्य देनी है दोस्तों, क्योंकि रिलेशनशिप देने, शिप देने में आपको आसानी रहेगी दोस्तों। उसके बाद टेस्टिंग, तो टेस्टिंग के दोस्तों बात करें तो हम ग्रे बॉक्स टेस्टिंग में आते हैं, क्योंकि हम व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग और ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग दोनों करेंगे, क्योंकि हम चेकिंग ही करेंगे जो भी हमने प्रोजेक्ट बनाया है और उसमें जो भी खामी है उसको सॉल्व भी हम ही करेंगे दोस्तों। कोडिंग भी हम चेक करेंगे, डिजाइनिंग भी हम चेक करेंगे और रन भी हम करेंगे, इसलिए हम ग्रे बॉक्स टेस्टिंग में आते हैं। तो दोस्तों ये थी थोड़ी सी टिप्स। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि हम प्रोजेक्ट को स्टार्ट कैसे करें। जो एक हम प्रोजेक्ट लेंगे, एक डेफिनेशन सिलेक्ट करेंगे और उस प्रोजेक्ट पे हम स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे दोस्तों। दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट करो। और अभी तक आपने हमारी चैनल Techno silentstudy को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल Techno silentstudy को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन है उसको प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन बहुत जल्द आपको मिल जाए। दोस्तों बहुत जल्द मिलेंगे एक न्यू वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।